आज हम लोग ये LSW का एक चैप्टर है, चैप्टर नहीं टॉपिक है कारखाना अधिनियम, उस पर हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं। तो कल हम लोग ये पढ़े थे कि लेबर लेजिस्लेशन यानी श्रमिक विधान या श्रमिक का, कानून के जो विभिन्न प्रकार हैं, तो उसमें हमने एक डिस्कस किया था, <clears throat> कहा था जे संरक्षण संबंधी, जैसे प्रोटेक्टिव लेबर लेजिस्लेशन, तो ये भी डिस्कस हम लोग पिछले क्लास में रेट्रोस्पेक्ट मीन्स दोहरा रहे हैं या आपको याद ये <clears throat> यादाश्त में ला रहे हैं कि कल हम लोग objectives of labour legislation discuss किए थे कि श्रमिक <clears throat> कानून या विधान का क्या-क्या उद्देश्य हैं, और इस पर भी हम स्ट्रेस दिए थे या पॉइंट आउट किए थे कि जो सारे ऑब्जेक्टिव्स हैं, उद्देश्य हैं, और इसके पहले भी डिस्कस हो चुका है कि क्यों श्रम विधान की आवश्यकता क्यों, तो ये भी हम लोग चर्चा कर चुके हैं। मतलब बेसिक में कि जब श्रमिकों के बीच में inequality, social equality, economic equality या एक्सप्लॉयटेशन जब <clears throat> बढ़ जाता है तो उसके लिए, या फिर वो अपनी रक्षा नहीं कर पा-, पाता है तो उसको संरक्षण यानी प्रोटेक्शन की ज़रूरत होती है। तब लेबर लेजिस्लेशन की, और उसमें लेबर लेजिस्लेशन जो खास श्रमिकों के लिए विधान बनाया गया है वो लेबर लेजिस्लेशन, लेबर लेजिस्लेशन का ऑब्जेक्टिव जो सब, सब था और जो ऑब्जेक्टिव्स है, उद्देश्य है, उन उद्देश्यों की पूर्ति के लिए जो सारे अलग-अलग विधान बनाए गए हैं श्रमिकों के लिए, पार्टिकुलरली लेबरर्स के लिए, कर्मकारों के लिए जो बनाया गया है, उसी को उसका उद्देश्य कहते हैं। और उसी उद्देश्य में के आधार पर जितने प्रकार के श्रमिकों के विधान बनाए गए हैं वही उसका टाइप्स है या क्लासिफिकेशन है। उस उद्देश्य में, उस मतलब टाइप्स ऑफ लेबर लेजिस्लेशन में एक है प्रोटेक्टिव लेबर लेजिस्लेशन, संरक्षणात-, संरक्ष-, संरक्षणात्मक श्रम विधान, यानी श्रमिकों के संरक्षण प्रोटेक्शन के लिए जो विधान बनाए गए हैं वह संरक्षणात्मक माने प्रोटेक्टिव लेबर लेजिस्लेशन कहा जाता है। उसका एक एग्जाम्पल है FACTORY ACT यानी कारखाना अधिनियम। ठीक है, कारखाना अधिनियम। अब क्वेश्चन उठता है कि कारखाना किसको कहते हैं, कर्मकार किसको कहते हैं, ये सब टर्मिनोलॉजी हम आगे इस पर डिस्कस कर रहे हैं। प्रथम तो ये डिस्कस कर रहे हैं कि थोड़ा सा उसको कीजिए, आवाज आ रहा है, बंद कर दे। हाँ, तो ये कारखाना अधिनियम पर हम चर्चा करने जा रहे हैं। इसके इंट्रोडक्शन या बेसिक ये कारखाना क्या है, कर्मकार क्या है, इसमें वो सब टर्म आगे, लेकिन ये कहने जा रहे हैं कि कारखाना अधिनियम के पीछे क्या है, उसका इंट्रोडक्शन या परिचय के रूप में कहते हैं कि कारखाना अधिनियम से तात्पर्य वैसे कानून से है, वैसे विधान से है जो श्रमिकों के स्वास्थ्य, सुरक्षा, रक्षा, काम के घंटों को विनियमित करना, यही इसका उद्देश्य है, या फिर ये इसी उद्देश्य से इस अधिनियम को पारित किया गया है। जब कारखाना अधिनियम की बात भारत के संदर्भ में करते हैं, FACTORY ACT 1948 है, इंडियन कंटेस्ट में हम बात करते हैं। FACTORY ACT ग्लोबल लेवल पर या हर देश के लिए अलग अलग होते हैं, वो अलग चीज़ है, लेकिन यहाँ तो हम पार्टिकुलरली जो विशेष कर चर्चा करें इंडियन कंटेस्ट में, तो इंडियन FACTORY ACT जो है 1948, तो इसके अगर <clears throat> पीछे के इतिहास में जाते हैं तो इस अधिनियम के पारित होने का एक क्रम भी है। तो जैसा सभी हम लोग जानते हैं कि भारत जो है से कभी ब्रिटिश ब्रिटिश गवर्नमेंट या ब्रिटिशर्स या अंग्रेजों का उपनिवेश रह चुका है, और घरेलू भाषा में कहते हैं कि भारत अंग्रेजों का गुलाम रह चुका है। लेकिन सब्जेक्ट मैटर में करते हैं तो बेहतर शब्द होगा कि भारत <coughs> ब्रिटेन का या अंग्रेजों का एक उपनिवेश रह चुका है, माने कॉलोनी। आइए तो पढ़ते हैं जो कॉलोनी किसको कहते हैं, जिसका मेन थीम, मेन ऑब्जेक्टिव होता है आर्थिक शोषण करना। और उपनिवेश जो है से साम्राज्यवाद, हम थोड़ा और मतलब ब्रोड करके इसको समझ रहे हैं, सीधे कारखाना अधिनियम तो हम लोग रटते हैं, लेकिन इसके पहले और इसका और भी चीज़ें उसको हम जोड़ के पॉइंट आउट करते हैं या पुट कर रहे हैं कि उपनिवेश या उपनिवेशवाद जो है कि इंपीरियलिज्म, साम्राज्यवाद का एक हिस्सा है, और साम्राज्यवाद का जो मेन गोल है वह उपनिवेशवाद है। साम्राज्यवाद में केवल पॉलिटिकल एक्सटेंशन, टेरिटोरियल एक्सटेंशन, राजनैतिक विस्तार, भौगोलिक विस्तार, वह साम्राज्यवाद कहलाता है। लेकिन साम्राज्यवाद, इंपीरियलिज्म तब तक अधूरा है जब तक कि उसमें उपनिवेशवाद न हो, कॉलोनियलिज्म न हो। और ठीक उसी प्रकार से उपनिवेशवाद भी तब तक अधूरा होता है या कहा जाता है या कहा जाएगा कि जब तक कि उसमें जब तक कि उसमें आर्थिक शोषण न हो।
आर्थिक शोषण करना ही अल्टीमेट गोल होता है कॉलोनियलिज्म का। इससे ज़्यादा अब उस पर नहीं तो दूसरा सब्जेक्ट की तरफ हम चले जाएंगे। तो ये कह रहे हैं जैसा कि हम सभी पढ़ते हैं, पढ़ना है और पढ़ना तो पड़ेगा ही, तो भारत का भी ब्रिटेन का उपनिवेश रह चुका है, ठीक है। तो औपनिवेशिक काल में या फिर कहिए घरेलू भाषा में, स्थानीय भाषा में, जब भारत गुलाम था अंग्रेजों का, इसी को स्टैंडर्ड वर्ड में कहें कि under the suzerainty of British government, जब भारत अंग्रेजों के अधीन या आधिपत्य में था तो सबसे पहली बार कारखाना अधिनियम 1881 में पारित किया गया था। अब लोग पीटी में पढ़ते हैं, जिनका इतिहास होगा, ये तो कॉमन चीज़ है, बहुत बड़ा ये चीज़ नहीं है कि आप सभी जानते हैं कि 1881 में जो वायसराय था लॉर्ड रिपन था, उसके पहले 76 से 80 तक लॉर्ड लिटन था, जो आप जानते हैं, उसके बाद रिपन आया है 80 से 84 में। तो 1881 का जो पीरियड है लॉर्ड, और नोट्स में सब पुट पॉइंट आप कर सकते हैं कि भारत में पहली बार जब भारत अधीन था ब्रिटिश गवर्नमेंट के, या फिर गुलाम कहिए, जो शब्द बोलना है, लेकिन स्टैंडर्ड वर्ड में उसके आधिपत्य में था, under the suzerainty of British government, तो सबसे पहली बार लेबरर के लिए, श्रमिकों के लिए जो FACTORY ACT पारित हुआ 1881 में पारित हुआ, लॉर्ड रिपन के वायसराय के काल में। ये सब भी आप समझते हैं वायसराय गवर्नर जनरल किसको कहते हैं, यहाँ इसकी जरूरत नहीं है, लेकिन ये स्ट्रेस दे रहे हैं वो वायसराय था। 1858 के अधिनियम के बाद जो वही गवर्नर जनरल वायसराय कहाने लगा। ये हिंट्स कर दिए, यहाँ इसमें इस सब्जेक्ट का ये नहीं है, लेकिन बोल दिए हैं कि वायसराय जब लॉर्ड रिपन था 1881। जब इस FACTORY अधिनियम का जब आप प्री हिस्ट्री देखते हैं तो इसमें क्रमिक इसका विकास हुआ है। 1881 के बाद 1891 में फिर जो है FACTORY अधिनियम लाया गया है, फिर 1911 में आया है, फिर 1922 में आया है, फिर 1934 में आया है। तो ये सारा जो FACTORY ACT है, अभी FACTORY ACT का हम ऑब्जेक्टिव उद्देश्य नहीं बात कर रहे हैं, इसका हिस्ट्री बता रहे हैं। तो जितने सारे अधिनियम श्रमिकों के लिए लाए गए, वो सारे औपनिवेशिक काल में लाए गए। औपनिवेशिक काल में पर सर्वप्रथम श्रमिकों के हित के लिए, रक्षा के लिए, सुरक्षा के लिए, अधिकार के लिए, उसके वेलफेयर के लिए, सब के लिए जो अधिनियम लाएगा अठारह सौ इक्यासी में। और हिस्ट्री में भी पढ़ते हैं या पढ़ना है, यहाँ उस पर तो विशेष चर्चा नहीं हो सकती है। तो आप जब पूरा क्वेश्चन का डिस्कस करते हैं तो इसमें तो क्वेश्चन में सब लिखना है, सिनोपटाइज करके या नटसेल के रूप में तो लिखना है। तो उसके ये सारा जो अधिनियम है यह सब औपनिवेशिक काल में लाया गया। उसमें जो खामियां थी, कमियां जो थी, तो स्वाभाविक है आप क्या है, एक शोषित वर्ग है, आप किसी के अधीन है, गुलाम है, तो आपके अनुकूल एज पर your expectation, आपके आकांक्षाओं के अनुकूल तो अधिनियम लाया नहीं जाएगा। वो तो अपने इंटरेस्ट से। उधर आप हिस्ट्री में भी पढ़ते हैं, बहुत कुछ पढ़ते हैं, पढ़ना है, कॉम्पिटेटिव, बीइंग ए कॉम्पिटिटर आप बहुत कुछ पढ़ते हैं, पढ़ना भी है हम सबों को, पढ़ते भी हैं। तो भारत में अंग्रेज जो आए थे, आप सब जानते हैं कि व्यापारी वर्ग के रूप में आया था। अब व्यापार का क्या अल्टीमेट गोल होता है, मेन ऑब्जेक्टिव्स होता है कि अधिक से अधिक लाभ कमाना। वह वह यहां शासन करने नहीं आया था, सब आप जानते हैं, सारे लोग इस चीज से परिचित हैं। उसका उद्देश्य यहां शासन करना नहीं था। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी एक व्यापारी के रूप में, एक ट्रेडर के रूप में भारत में स्थापित हुआ था। आप चार्टर्ड एक्ट पढ़ते हैं, क्या है, व्यापार करने का एक अधिकार है, वो बार बार रिन्यूअल कराना पड़ता था। लेकिन वहां यहां आके वो राजनैतिक आधिपत्य जमा लेता, पॉलिटिकल हेजिमनी जिसको बोलते हैं। इसलिए नहीं कि उसको यहां शासन करना था, इसलिए कि व्यापार करने में जो परेशानियां होती थी, व्यवधान, हर्डल पैदा होता था, उसको अपना शासन रहेगा। आज भी तो वही चल रहा है, आज भी तो वही चल रहा है। बड़ी बड़ी जो हमारी अभी वर्तमान की सरकार है, तो किस कोई किसी की सरकार हो, किसी पार्टी गठबंधन को, that is different, उस पर मेरा मतलब कोई मतलब चर्चा नहीं करना है, वो हम लोग को पढ़ना भी नहीं चाहिए। Being a competitive competitive student, ये हम लोग के लिए नहीं है डिस्कस, वो डिबेट का चीज़ है। तो लेकिन ये देखते हैं आज क्या है, बड़ी बड़ी कंपनियां जो है, विपक्ष बोलता है या कोई सत्ता में है कोई विपक्ष में है, वो दूसरा मुद्दा है। आज बड़ी बड़ी कंपनियां जो है से act as a pressure group, दबाव समूह के रूप में वो काम करता है।
इतना जो पॉलिटिकल पार्टी को फंड आता है, हम अब क्या करते हैं, हम क्या देंगे? बड़ी बड़ी कंपनी जो ऐसे करती है तो तो चाहती है कि उसकी सरकार हो, तो जैसा अपने मनोकूल, अपने आकांक्षाओं के अनुकूल क्या है कानून चाहता है, सरकार उसकी बन गई तो उसके अनुसार वो चलता है। कंपनी को अभी जो वर्तमान में ये तो बोलना नहीं चाहिए, क्लास की चीज़ है नहीं, और पॉलिटिकल पार्टी से और सरकार से हम लोग कुछ लेना देना नहीं है, ना आपको लेना देना। हम लोग को तो सिंपली एक लाइवलीहुड के लिए कोई एक साधन चाहिए, आपको नौकरी चाहिए, हम लोग को बस आपके बीच में कुछ बांट देना। लेकिन आज पॉलिटिकल पार्टियां को इतना जो फंड आता है कहाँ से आता है? यही आता है। बड़ी बड़ी कंपनी जो है उसको फंड देती है, उससे जो कुछ करता है आपके हमारे बीच में जो कुछ प्रचार या कुछ करना है वो करते रहते हैं। तो वह प्रेशर ग्रुप के रूप में काम करता है। इसलिए किसी उसको लगता है जिस पार्टी का, इस लीडर का सरकार बनने वाला, तो उस पर वो खर्च करता है कि उसकी सरकार बनेगी तो हमारे अनुकूल नीति लाया जाएगा, उसमें हम लाभान्वित होता भी है। तो यहां उसी कंटेस्ट में हमको आपको समझना है कि ब्रिटिशर्स तो एक व्यापारी के रूप में यहां आया था। अब व्यापार का अल्टीमेट गोल क्या होता है, जैसा हम सब लोग जानते हैं, किसी भी स्तर का व्यापार हो, हम अब कोई भी करता अधिक से अधिक लाभ कमाना, कम पूंजी लगे, अधिक से अधिक लाभ का अल्टीमेट गोल तो व्यापार का ही होता है। किसी भी काल में, किसी भी सोसाइटी में, किसी भी कंट्री या नेशन में ही होता है। तो इसको लाभ कमाने में जो परेशानियां हो रही थी, अपनी सरकार होती तो हम बेहतर कुछ कर सकते, बीच में ऑब्स्टेकल हर्डल पैदा ना हो, इसलिए वो राजनैतिक हस्तक्षेप शुरू कर दिया। तो हमारी कमजोरी है, उसकी कमजोरी नहीं है, यह हमारी कमजोरी है कि हम एक नहीं थे क्षेत्रीय स्तर पर, या फिर जो शासक थे उसमें एक यूनिटी नहीं, तो ऐसा स्ट्रेंथ नहीं था। इतिहास भी आप पढ़े हैं कि मुगल काल में जब आता है तो क्या अंतिम शासक औरंगजेब है, वह जो है सबसे स्ट्रांग जिसको शासन कहता है, केंद्रीय शासन, इसके बाद पतन शुरू हो जाता है। तो सब आप पढ़ते हैं, जानते हैं। तो यहाँ व्यापार का मूल उद्देश्य होता है अधिक से अधिक लाभ कमाना, और लाभ कमाने में जो उसको व्यवधान पैदा हो रहा था, इसलिए वो राजनीतिक हस्तक्षेप शुरू करना यहाँ कर दिया। और अंततः हमारी जो कमजोरी थी, हमें मतलब क्षमता नहीं थी, हम एक दूसरे के बीच में यूनाइट नहीं थे, एक दूसरे से मतलब उसको क्या कहिए, एकत्रित नहीं, संगठित नहीं थी। हमारी कमजोरी का लाभ उठा के एक व्यापारी जो है वो अंततः राजनीतिक हस्तक्षेप यहाँ आकर शासक बन गए। या प्री हिस्ट्री की बात कर दिए। तब कहता है अठारह सौ इक्यासी का FACTORY ACT आता है, तो अठारह सौ इक्यासी में तो हम गुलाम थे, औपनिवेशिक काल में हम तो गुलाम थे, हम किसी के अधीन थे, हमारे श्रमिक के हमारे अनुकूल थोड़ी अधिनियम बनेगा। आप स्वतंत्र भारत में हैं तब एक वर्ग के लिए तो आपके अनुकूल, आपकी जो मतलब आपके बीच का जो आदमी है, जो लीडर है, जिसको आप वोट करके वहां भेजते हैं, वो तो उससे तो आपका विरोधाभास चलता है, तो तो कोई विदेशी है, आपसे उसको क्या मतलब है। और जब आप कमजोर है तो, तो अपने अनुसार चलाएगा। तो जो सारा पार्टिकुलरली जो है FACTORY ACT लाया गया वो औपनिवेशिक काल में, तो हमारी इंटरेस्ट की बात तो क्या करेगा। आ कल भी बोले हैं, हम क्या बोलेंगे, आप सब जानते हैं कि, कि किसी भी काल में दो वर्ग हमेशा रहता है। अभी आप श्रमिक है, कल शासक बन जाइए, कभी आप क्या श्रमिक है नियोजक बन जाइएगा, तो आपके साथ जो हुआ वही आप दूसरे के साथ करेंगे। आपके साथ अगर हम शोषण किए हैं तो कल होके आप अगर नियोजक एंटरप्रेन्योर बन जाते हैं तो आप भी वही लेबरर के साथ करेंगे जो आपके साथ हुआ है। तो ह्यूमन का नेचर है किसी भी काल में। हाँ, ये कह सकते हैं कि दोनों के बीच का जो रिफ्ट है, जो खाई है, जो दरार है, जो डिस्प्यूट है, उसी को कोई व्यक्ति विशेष या सरकार विशेष या समाज विशेष उसको कम कर सकता है। ये नहीं हो सकता है कि जो डिस्प्यूट है बिल्कुल खत्म हो जाएगा। राम राज की कल्पना नहीं की जा सकती, कल्पना के बा, बाहर की बात है। किसी पार्टी, किसी संगठन, किसी क्षेत्र की आप बात करते हैं, किसी जाति की बात करते हैं, किसी गठबंधन की बात करते हैं, तो ये आप नहीं बोल सकते हैं कि इसकी सरकार हो जाएगी, इसकी गठबंधन हो जाएगी, हम अगर पीएम हो जाए, सीएम हो जाए, डीएम, तो इस चीज़ को हम दूर कर दें, ऐसा संभव नहीं है। ये कल्पना से बाहर का चीज़ है। हाँ, ये जो है जो गैप है उसको आप पाट हद तक पाट सकते हैं, वो व्यक्ति विशेष समय विशेष पर निर्भर करता है। तो यहाँ वही चीज है कि जब FACTORY ACT सब प्रथम औपनिवेशिक काल में आता है तो आप तो गुलाम हैं किसी का, तो अपने इंटरेस्ट के अपने अनुकूल वो अधिनियम लाएगा, आपके साथ क्या हो रहा है उस पर कम ध्यान दिया जाएगा। तो उसके बाद फिर उसमें जो उसमें जब क्या हो गया, उसका विरोधाभास हुआ, उसका विरोध हुआ। अभी कृषि बिल जो आप देख रहे हैं, क्या देख रहे हैं, वही तो है। वो अभी कौन ब्रिटिशर्स है? आपके कृषि मंत्री, प्रधानमंत्री, भारत सरकार ही तो आप आपके साथ जो कर रहा है, इस पर हम नहीं कहेंगे कृषि बिल का हम विरोध कर रहे हैं, समर्थन का, ये एक टीचर स्टूडेंट का काम नहीं है।
इसको राजनीतिकरण करना दूसरी चीज है, लेकिन ये इस समय कहाँ आप, आपके प्रधानमंत्री अपने आपके बीच के, आपके कृषि मंत्री, आपके केंद्रीय कैबिनेट मिनिस्टर सब आपके बीच के हैं, तब आप विरोध क्यों कर रहे हैं भाई? तो जब आप जिस देश के नागरिक है, जो आपके बीच का है, आपके वोट से किसी कुर्सी पर बैठा है, वो कैबिनेट मिनिस्टर हो, राज्य मंत्री हो, स्वतंत्र का मंत्री हो, और जो मिनिस्टर हो, प्रधानमंत्री हो, मुख्यमंत्री हो, तो तब उसके साथ आप विरोध कर रहे हैं तो वो तो विदेशी है, वो तो विदेशी है। कल भी बोले हैं लोकतंत्र वो सफल तभी होगा, लोकतंत्र का मतलब होता है जिसमें उसका भारत के संदर्भ में डेमोक्रेसी कुछ और है, यूरोपियन कंट्री कंट्री में कुछ और है। यहाँ डेमोक्रेसी का मतलब है कि इकोनॉमिक डिस्पैरिटी को, आर्थिक विषमता को मिटा देना ही सबसे बड़ा लोकतंत्र का मूल उद्देश्य है। कितना मिटा मिटाया जा रहा है, अभी तक कितना मिटा है, इतना बरस हमको स्वतंत्र हो गया, वो हम आप सब उससे परिचित हैं। ऐसे समझ के लिख, रेडीमेड FACTORY ACT में जो कुछ लिखा हुआ है तो, तो आप भी उतार देंगे। तो यही चीज कल भी हमने बोला है, कभी बोले कोई सब्जेक्ट जो है वो लिखने वालों पर निर्भर करता है कि आप कितना बेहतर लिखना, कितना अधिक से अधिक मार्क्स जो है ऑब्टेंड नहीं करते हैं बल्कि फेच करते हैं, समझे? प्राप्त नहीं करते हैं बल्कि वसूलते हैं। उधर से न देने वाला भी चाह रहा है, वो मजबूर कर दिए उसको, ऐसा इंफेटिक, ऐसा प्रभावशाली आंसर दीजिए कि वो मजबूर हो जाए आपको इतना नंबर देने के लिए। तो उसके लिए थोड़ा ब्रॉड स्टडी की जरूरत हमें पड़ती है, हमको आपको पड़ती है। FACTORY ACT तो जो किताब सब में लिखा हुआ लिखा हुआ है, समझ रहे हैं? तो इसकी बात करते हैं। तब जो हमारा टॉपिक है उस पर आ रहे हैं कि औपनिवेशिक काल में भारत में सबसे पहली बार जो है कारखाना अधिनियम 1881 में लॉर्ड रिपन के काल में लाया गया। इसके बाद उसमें कुछ सुधार किया गया, हिस्ट्री में भी आप पढ़ते हैं जिनका ऑप्शनल है, फिर जीएस में भी हम लोग पढ़ते हैं। उसके बाद 1891 में लाया गया। इसके बाद 20वीं शताब्दी के फर्स्ट डिकेड में 1911 में आया, फिर 1922 में आया, 1934 में आया। ये सब औपनिवेशिक काल का अधिनियम है। लेकिन जो इसमें लिमिटेशंस, खामियां रह चुकी थी, इतने सारे सुधार किए गए। 1881 में जो था कुछ उसका लिमिटेशन था, 91 में जाकर सुधार किया गया, फिर भी कुछ रहा तो 1911 में, 11 के बाद 22 में, 34 में, सब में उसमें जो लिमिटेशंस, उसकी कुछ खामियां जो थे लेबरर के पक्ष में नहीं था, उसमें ग्रेजुअली धीरे धीरे उसमें सुधार किया गया, रिफॉर्म किया गया। रिफॉर्म नहीं, इसका ध्यान रखना है, सुधार किया गया, पुनः संरचना नहीं।
धीरे धीरे ग्रेजुअली सुधार का मतलब ही होता है कि ग्रेजुअली उसमें परिवर्तन लाना। और रिवॉल्यूशन का मतलब होता है कि drastic suddenly change in pre existing systems. आप इकोनॉमी में पढ़ते हैं जहां तहां, तो बर्निंग क्वेश्चन है कि रिवॉल्यूशन क्रांति से क्या मतलब है। तो क्रांति का एक ही मतलब होता है कि drastic change, suddenly change in pre existing system. अठारह सत्तावन को विद्रोह कहते हैं, उसको रिवॉल्यूशन नहीं कहते हैं। ये सब आपको पढ़ना है, पढ़ते भी सारे लोग पढ़ते हैं। आपके बुक में जहां भी पढ़ते होंगे, हिस्ट्री में पढ़ते हैं, ऐसे जीएस में भी पढ़ना है, पढ़ते हैं, तो आपके बुक में यह नहीं लिखा होगा अठारह सत्तावन की क्रांति, रिवोल्ट ऑफ 1857 लिखते हैं, ना कि रिवॉल्यूशन ऑफ 1857 लिखते हैं। वर्ड के माइन्यूट फैक्ट को हमको आपको समझना है कि रिवोल्ट और रिवॉल्यूशन में बहुत बड़ा अंतर है। तो 1857 अठारह सौ सत्तावन का उसको रिवोल्ट कहते हैं, रिवॉल्यूशन नहीं कहते हैं। जैसे आप पढ़ते हैं ग्रीन रिवॉल्यूशन, हरित क्रांति पढ़ते हैं। रिवॉल्यूशन का मतलब ही होता है drastic suddenly change in pre existing, पहले से चली आ जो आ रही जो व्यवस्था है उसमें आमूल चूल परिवर्तन कर देना। और रिफॉर्म का मतलब होता है धीरे धीरे उसमें सुधार करना। हम लोग बिहार में है, बिहार का परीक्षा देते हैं, बिहार के ही एक ए, हमारे इस बार आया भी से लोकनायक जयप्रकाश, यही तो टोटल रिवॉल्यूशन दिए हैं, नारा दिए हैं 1975 टोटल संपूर्ण क्रांति। पीटी में आता, इस बार भी से कुछ आया था क्वेश्चन जो पिछले सप्ताह एग्जाम हुआ। तो टोटल रिवॉल्यूशन का ही मतलब होता है जो पहले से आ रही है व्यवस्था, व्यवस्था that is system, system के डिफरेंट पार्ट है, डिफरेंट ऑर्गन है, उसमें जो व्यवस्था है उसमें आमूलचूल परिवर्तन करे। हमारी समकालीन सरकार हो चाहे स्टेट लेवल की केंद्र सरकार की हो, तो एक पीएम मोदी जो है और मुख्यमंत्री जो है से पूरे सिस्टम को नहीं बदल सकते। सिस्टम के अनेक लोग जुड़े हुए हैं, सब दुरुस्त होंगे तब वो सिस्टम पूरा होगा। अभी अच्छी नीति चलती है जो यूपीएससी जो लोग देते हैं उसमें गुड गवर्नेंस, सुशासन सुशासन बहुत बड़ा अंतर है। तो गुड गवर्नेंस तभी का जब पूरा सिस्टम आपका ठीक रहेगा, एक व्यक्ति विशेष के ठीक होने से नहीं होगा। तो टोटल रिवॉल्यूशन का ही मतलब होता है प्रथम रिवॉल्यूशन ड्रेस्टिक चेंज, जो पहले से चली आ रही व्यवस्था है उसके जितने सारे जो अंग हैं सिस्टम के, उस सब में परिवर्तन करेंगे तब व्यवस्था में परिवर्तन हो।
आप इकोनॉमी में पढ़ते हैं ग्रीन रिवॉल्यूशन, हरित क्रांति, अनेक तरह के रिवॉल्यूशन पढ़ते हैं। तो यहां भी यही चीज कहा रहा है कि औपनिवेशिक काल में श्रमिकों के हित के लिए ग्रेजुअली, धीरे धीरे अठारह सौ इक्यासी, अठारह सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ ग्यारह, उन्नीस सौ बाईस, उन्नीस सौ चौंतीस, यह औपनिवेशिक काल में उसमें रिफॉर्म किया गया, रिफॉर्म नहीं, उसमें सुधार किया गया। सुधार का मतलब होता है धीरे धीरे परिवर्तन, और रिफॉर्म का मतलब पुनर्संरचना, पिछली व्यवस्था को हम बदल के नई संरचना देने जा रहे हैं, तो रिफॉर्म किया गया। लेकिन अगर स्वतंत्र भारत की बात करते हैं तो उस रिफॉर्म को रिफॉर्म में कन्वर्ट किया गया, या फिर कहें कि स्वतंत्र भारत का प्रथम जो एक्ट बना श्रमिकों के हित के लिए वह FACTORY ACT 1948 है। ये बहुत कुछ कह दिए, इस सब रिटर्न के लिए बहुत कुछ कह दिए, आपको उसमें से अधिक से अधिक चीजें लेके आपको इसमें पुट करना, और जो इसका प्रावधान है आप भी हम भी सब रट लेते हैं, इसे मार्क्स आप फेंच नहीं कर सकते, ऑब्टेंट कर सकते हैं। मार्क्स मतलब उधर से खींच नहीं सकते हैं जो लिखेगा उसके अनुसार। लेकिन कल भी बोले हैं, हम क्या बोलेंगे तो वेल नोन है कि थोड़ा हट के आपको आंसर देना। ये सब चीज आप उसमें अधिक से अधिक टर्म्स और डालिए जो एग्जामिनर को ये समझ में आए जो कुछ कह रहा है ये। लेकिन ज़्यादा लेंदी ब्रोड भी नहीं बनाना है, जो हमारा फैक्ट है, जो क्वेश्चन उससे ज़्यादा उसको हमको डेविएट भी नहीं होना है, लेकिन ऐसा भी नहीं जो प्लेन लिख के छोड़ देना। तो ये हो गया मेरा बैकग्राउंड। अब कहता है कि स्वतंत्र भारत का प्रथम कारखाना अधिनियम जो है से 1948 है। तो कारखाना अधिनियम का उद्देश्य वही है। कारखाना अधिनियम का क्या उद्देश्य है? उद्देश्य यही है कि कारखाना अधिनियम को कहते किसको हैं, तो वैसा अधिनियम, वैसा कानून जो श्रमिकों के स्वास्थ्य, सुरक्षा, रक्षा, उसको वेतन, कार्य की अवधि के लिए प्रावधान किया गया है, वह श्रमिक अधिनियम, सॉरी, कारखाना अधिनियम कहलाता है। और कारखाना अधिनियम लाने का एक क्रम जो है, जो हुआ है, वो आपको सारा कुछ बतला दिए हैं कि औपनिवेशिक काल में अठारह सौ इक्यासी, इक्यानवे, उन्नीस सौ ग्यारह, बाईस, चौंतीस और स्वतंत्र भारत में जो उन्नीस सौ अड़तालीस में बना। ये मेरा बैकग्राउंड हो गया, चाहे प्री हिस्ट्री कह दीजिए कि ये कारखाना अधिनियम के पीछे क्या क्या चीज़ है, ये चीज बोल दिए। अब सामने आता है कि कारखाना अधिनियम का ऑब्जेक्टिव्स, उद्देश्य क्या है।
तो कल वही बोले हैं कि लेबर लेजिस्लेशन का जो उद्देश्य है वही लेबर लेजिस्लेशन का प्रकार है। आज भी बोले हैं शुरू में कि जो श्रमिक अधिनियम का जो प्रकार है वही श्रम विधान का उद्देश्य है। तो उसमें है कि किस उद्देश्य से, तो कहते हैं <clears throat> श्रम विधान में क्या है, श्रमिकों के रक्षा सुरक्षा अधिकार की बात करना। तो जिस अधिनियम में खास करके श्रमिकों के रक्षा सुरक्षा अधिकार की बात होती है वह प्रोटेक्टिव लेबर लेजिस्लेशन कहलाता है। और प्रोटेक्टिव लेबर लेजिस्लेशन का एक एग्जाम्पल है कारखाना अधिनियम 1948। अब इस कारखाना अधिनियम 1948 का क्या ऑब्जेक्टिव है, क्या उद्देश्य है, वो हम आगे डिस्कस कर रहे हैं। तो इसका पहला ऑब्जेक्टिव है कि कारखाना के श्रमिकों को संरक्षा या सुरक्षा प्रदान करना, पहला उद्देश्य है। दूसरा है नियोजकों, इंटरप्रेनर, जो आपको लाइवलीहुड का साधन देता है, जिसके आप श्रम बेचते हैं, जिससे आपका जीविका चलता है, चाहे वो पब्लिक सेक्टर को हो प्राइवेट सेक्टर का हो, कल ही बोले चाहे ऑर्गेनाइज सेक्टर का लेबरर हो अनऑर्गेनाइज सेक्टर का हो, तो उसके स्वेच्छाकारी जो मनमानापन जिसको कहते हैं, इतना में काम करना है तो करो, नहीं तो छोड़ दो, हम इतना ही आपको वेजेज देंगे, मजदूरी देंगे। तो इसके लिए फिर बन गया मिनिमम वेजेज एक्ट 1948 में ही। समय पर भुगतान ना करते हैं तो उसके लिए फिर अधिनियम बन गया। आप महिला हैं इसलिए आपको वेजेज कम देंगे, तो जेंडर डिस्पैरिटी के लिए कई केस उसके लिए अधिनियम बन गया। अब कोई दूसरा इंटरप्रेन्योर नियोजक जो है से कम उम्र के बच्चा को ना रखेगा और उसको जो मन में आएगा, हम काम करवाते हैं, दिन भर फैक्ट्री में काम करेंगे, रात में पोछा दिलवाएंगे, अपने घरेलू वो करेंगे, तो उसके लिए अधिनियम बनने से जो 14 वर्ष से कम का है उसको आप रख नहीं सकते। तो इस सब के लिए अलग अलग अधिनियम बोला है। तो इस खास करके पार्टिकुलर स्पेशली जो FACTORY ACT है उसका क्या ऑब्जेक्टिव्स है, तो पहला है कि कारखाना के श्रमिकों को संरक्षणा, संरक्षा या सुरक्षा प्रदान करना। और कारखाना अधिनियम ही है प्रोटेक्टिव लेबर लेजिस्लेशन है।
कारखाना अधिनियम ही प्रोटेक्टिव लेबर लेजिस्लेशन के अंतर्गत आता है। ये लेबर लेजिस्लेशन का टाइप्स है, एक प्रकार है। यह अधिनियम जो पारित होता है 23 सितंबर 1948 में, ये सब नोट में आप लिखेंगे, लिखना होगा तो। अभी तो हम सिनोप्सिस नटसल के रूप में कहते हैं, इतना तो इस पर थोड़ी है, बहुत कुछ है, लेकिन जिससे आप मेन थीम है सब डिस्कस कर रहे हैं कि 1948 का जो FACTORY ACT जो है वो पारित हुआ है 23 सितंबर 1948 को, but it came into force जो लागू हुआ है 1 अप्रैल 1949 को। ये सब जगह मिलेगा, कोई नई चीज नहीं, हम रिपीट कर दिए हैं। तो कारखाना अधिनियम का ऑब्जेक्टिव्स है कारखाना के श्रमिकों को संरक्षा प्रदान करना, प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराना। दूसरा है नियोजके, नियोजकों के स्वेच्छाकारी पर नियंत्रण करना। जो आप मनमाने ढंग से हमको इतने में रखेंगे, इतना घंटा काम करना है, ये नहीं वो नहीं, वो स्वेच्छा आपका नहीं चलेगा। या नियम के, के आपको नियोजक को काम करना पड़ेगा। तीसरा है काम के घंटे को विनियमित करना, तो रेगुलेटरी हो गया कि इतना घंटा से अधिक आप काम नहीं ले सकते हैं, इसका ये उद्देश्य है। कहता है 14 बरस से, अगला जिसका उद्देश्य है 14 बरस से कम के व्यक्तियों, वो आइदर मेल या फीमेल। अब मेल फीमेल टर्म क्या यूज करेंगे वो तो आगे हम चर्चा कर रहे हैं, टर्म कर रहे हैं वो अलग चीज है। 14 बरस से कम के है तो उसको आप चाइल्ड कहिएगा, एडल्ट कहिएगा, एडोलेसेंस कहिए, क्या कहेंगे वो सब टर्म हम आगे इस पर डिस्कस कर रहे हैं। तो सीधे अभी व्यक्ति बोल देते हैं कि 14 बरस से कम के व्यक्तियों को के नियोजन पर प्रतिबंध लगाना। अगला इसका उद्देश्य है फैक्ट्री के, कारखाना के मैनेजमेंट में श्रमिकों की भागीदारी। ये सेकंड सेक्शन जो है अभी के एज पर सिलेबस जो नया फॉर्मेट कहें, पैटर्न तो नहीं कहेंगे, जो नया जो फॉर्मेट बीपीएससी बनाया है उसके अनुसार सेकंड सेक्शन, पहले ये सेकंड पेपर में आता था, सेक्शन सेकंड में ये है, उसमें participation of labourer in management एक टॉपिक पढ़ना है, फुल क्वेश्चन भी आता है। तो कारखाना अधिनियम यह भी किया कहा गया है कि कारखाना में जो व्यवस्था है, व्यवस्थापक है मैनेजमेंट में, उसकी भी भागीदारी श्रमिकों की होनी चाहिए। कल पढ़े ना लेबर लेजिस्लेशन का उद्देश्य क्या ऑब्जेक्टिव था, तो to establish peaceful circumstances in surrounding of factory, कि कारखाना में शांति व्यवस्था स्थापित करना भी कारखाना अधिनियम का उद्देश्य है। तो केवल उद्देश्य को लिख देने से, कानून बना देने से नहीं होगा, उसको मेटलाइज करने के लिए दोनों के बीच में संवाद जरूरी है। और लिखते हैं, और इसी सब्जेक्ट में, ऑन सब्जेक्ट में आप लिखते हैं, किसी भी देश के लिए, विशेषकर भारत के लिए नहीं, किसी भी देश में कहता है और किसी में काल के लिए कि कानून बनाना कोई बड़ी बात नहीं है। जीएस में अनेक पेपर में आपको ये लाइन लिखते हैं, आप सब जो जानते हैं कि किसी भी सरकार के लिए नई कानून का लाना कोई बड़ी बात नहीं है। कानून को मेटरलाइज करना, इंप्लीमेंट करना, उसको मूर्त रूप देना, वो सबसे अहम बात है। लेकिन यहाँ तो पॉलिसी है, जब हम आए हैं तो पिछली सरकार के रूल को बदल दें, उसमें संशोधन कर दे या कर दे, वो तो दूसरा मुद्दा है। लेकिन एक ही लाइन में कहा जा सकता है, किसी की भी सरकार हो, किसी भी काल की है, कानून बनाना बहुत बड़ी बात नहीं है। कानून को मेटलाइज करना, मूर्त रूप देना, क्रियान्वित करना, वो सबसे अहम किसी सरकार के लिए और किसी काल के लिए चुनौती होती है। तो यहां वही कहता है कि आप बना तो दिए, ऑब्जेक्टिव्स है आपका, लेबर लेजिस्लेशन का ऑब्जेक्टिव्स है, लेकिन मूर्त रूप देने के लिए अब अलग से FACTORY ACT में कहता है कि टू एस्टेब्लिश पीसफुल सर्कमस्टांसेज, वैसी व्यवस्था, अगर ऐसा नहीं होगा तो क्या होगा? अब हर हमेशा स्ट्राइक होगा, प्रोडक्शन नहीं हो पाएगा, उत्पादन नहीं हो पाएगा, तो क्या होगा आगे चल के? अल्टीमेटली क्या होगा? उत्पादन नहीं होगा तो ताला लगेगा, आप में बेरोजगारी पैदा हो जाएगी, बेरोजगारी पैदा होगी तो और तनाव होगा, दो वर्ग के बीच में और वर्ग संघर्ष होगा। तो कानून जो है सो कंट्रोल करता है, पेसिफाई करता है दोनों वर्ग को। जो आप लिमिट से बहक के आप नहीं कुछ कर सकते हैं, और उधर जो इंटरप्रेनर है वो नियोजक वो भी नहीं कर सकता है। इसका ऑब्जेक्टिव और खास करके कारखाना के श्रमिकों के लिए। फिर अगला इसका उद्देश्य है महिलाओं को रात्रि में काम करने पर नियंत्रण करना। एक तो आप जेंडर डिस्पैरिटी करते हैं तो जेंडर डिस्पैरिटी से मुक्ति आ गई, तब आप फिर भेद करते हैं कि महिलाओं को क्या आप भी ओवर टाइम, वो तो और एक सब हम पढ़ते आगे पढ़ेंगे, एक ही में कितना चीज कहें, लेकिन इसका उद्देश्य ये भी है कि महिलाओं को रात्रि के कार्य में नियोजित करने पर प्रतिबंध लगाना।
लेकिन फिर अगला दूसरा श्रम आयोग कहता है कि अगर कोई इंटरप्रेनर, नियोजक यह सुरक्षा का वादा करता है या गारंटी लेता है कि न महिला को अगर रात्रि समय के वर्क में हम नियोजित करते हैं, उसे काम लेते हैं, तो उसकी सुरक्षा को गारंटी देता है, तो सरकार से आदेश लेके वह नियोजक महिलाओं को भी रात्रि के कार्य में लगा सकता है। ये नया चीज है। तो सारा जो है से objectives of particularly exclusively factory act 1948 का ये ऑब्जेक्ट उद्देश्य है। अब इस FACTORY ACT से क्या क्या बहुत सारा टर्म है, क्वेश्चन तो अभी फुल पर नहीं आ रहे हैं, इसके लिए क्वेश्चन आता है जब FACTORY ACT 1948 है उसमें वेलफेयर के लिए क्या प्रोविजन है, लड़कों बालकों के लिए क्या प्रोविजन है, स्वास्थ्य के लिए क्या आया भी है तो, तो अगला क्वेश्चन है। अब FACTORY ACT से रिलेटेड कुछ टर्म्स हैं, उसको हमको समझना है। तो उसमें टर्म्स है, पहला जिसको आप कहते हैं कारखाना, कारखाना किसको कहते हैं। फिर आएगा जो उद्योग, तो लिख डिफिनीशन लिखेंगे तो उसमें उद्योग आएगा, माने वैसा औद्योगिक परिसर। तो फिर आएगा जो उद्योग किसको कहते हैं, समझे। तो एक औद्योगिक परिसर में, एक इंडस्ट्रियल एरिया में अनेक इंडस्ट्री होते हैं, तो वैसे ही एक औद्योगिक पर, परिसर में एक से अधिक फैक्ट्री होते हैं। तो उस फैक्ट्री का, उस कारखाना का परिसीमा के अंतर्गत वैसे श्रमिक, तब फिर कहता है कि वह फैक्ट्री है वह दो तरह का है, वैसा कारखाना जहां मशीन से काम होता हो, मैनुअल वर्क नहीं होता हो, चाहे मैनुअल वर्कर की भूमिका क्या हो, कम हो, और वैसा कारखाना जहां पर गैर मशीनी उत्पादन होता हो, तो दोनों के लिए अलग अलग बनाया गया है। तो मशीन होगा तो कोई पावर से चलेगा, शक्ति से चलेगा, वह शक्ति चाहे इलेक्ट्रिक हो चाहे थर्मल पावर हो, इकोनॉमी में पढ़ते हैं। लेकिन जब खास कर भारत की बात करते हैं तो भारत में ऊर्जा के जितने सारे मेरे पास साधन हैं या उत्पादन भी कहें, उसमें सबसे अधिक कंट्रीब्यूशन जो है थर्मल पावर का है। आप सभी जीएस में पॉल्यूशन पढ़ते हैं, ग्लोबल वार्मिंग पढ़ते हैं, डेवलपिंग कंट्री की बात करते हैं, डेवलप्ड कंट्री की बात करते हैं, अंडर डेवलप्ड कंट्री की बात करते हैं, सब इंटरप्रेट करके कहते हैं। जो समझना है आप समझिए। भारत जो है डेवलपिंग कंट्री के श्रेणी में आता है, तो क्यों? इसका वर्क फोर्स जो है अधिक से अधिक वर्क फोर्स, इकोनॉमी में भी पढ़ते हैं आप, ज्योग्राफी में भी पढ़ते हैं कि इसका अधिक से अधिक वर्क फोर्स जो है वो प्राइमरी सेक्टर में इंगेज है। डेवलप्ड नेशन के श्रेणी में अगर भारत को आना होगा तो अधिक से अधिक इसको वर्क फोर्स को सेकेंडरी टर्सरी सेक्टर में इंगेज करना पड़ेगा। इकोनॉमी में डाटा भी पढ़ते हैं जो प्राइमरी सेक्टर में कितना योगदान है जीडीपी में या नेशनल इनकम में, सेकेंडरी का टर्सरी का, वो that is depend, वो अलग मुद्दा है, वो इकोनॉमी का विषय है, उस पर हम जाना भी नहीं चाहते हैं, जरूरत भी नहीं है, लेकिन बोल हिंट्स कर देते हैं कि आप कितना लिखिएगा, क्या क्या लिखिएगा, प्लेन नहीं लिखिए, थोड़ा अलग हटके लिखिए। आपके जेहन में सब चीज होना चाहिए, सब होना चाहिए, तब कलम चलेगा बेहतर ढंग से। कुछ से कुछ लिख देने से तो एवरेज मार्किंग कोई भी सब्जेक्ट हो, मैथे सबसे ज़्यादा स्कोरिंग न बनाइएगा तो थोड़ी ही मार्क्स आ जाएगा। मार्क्स लेना सीखिए, प्राप्त करना नहीं। ना देना चाह रहे उसको मजबूर कर दिया ऐसा, उसको वर्ड दे के, वो ऐसा सेंटेंस बना के, ऐसा फैक्ट दे के, फैक्ट अधिक से अधिक दीजिए, तब यह मार्क्स फेचिंग कोई सब्जेक्ट हो सकता है। तो उद्योग, उद्योग कहते हैं तब हम कारखाना की बात करते हैं। उद्योग में कहता है प्राइमरी सेक्टर का, प्राथमिक क्षेत्र का, जिसको रॉ मटेरियल कहते हैं, इकोनॉमी में पढ़ते हैं, ज्योग्राफी के जीजीएस में भी पढ़ते हैं कि जो रॉ मटेरियल है, कच्चा माल जिसको कहते हैं, मानव के उपयोगी जहां पर बनाया जाता है, उपयोग की बस्ती, टू कंज्यूम, उपभोग करने के लिए जहां बना दिया जाता है, वैसे जगह को उद्योग, और वह व्यवस्था क्या है, औद्योगिकरण कहलाती है। अब कहता है कि वैसा औद्योगिक क्षेत्र परिसर जहां पर शक्ति से काम होता है, शक्ति का मतलब पावर यहां जो है से आइदर थर्मल या आइदर इलेक्ट्रिक, नहीं, कोयला से चलता है भारत के ऊर्जा का। ऐसे भी हम इसको ये कर देते हैं, आप सब लोग जानते भी हो कि भारत में ऊर्जा का मुख्य स्रोत जो है, मुख्य स्रोत को दो वर्गों में बांटा गया, conventional source of energy and non conventional source of energy, ऊर्जा के परंपरागत स्रोत और गैर परंपरागत स्रोत।
तो परंपरागत स्रोत में वही वैसा संसाधन, वैसा नेचुरल रिसोर्सेज जिसका क्या है, कुछ वर्षों के बाद, कुछ दशक के बाद क्या होगा, उसका स्टोरेज भंडारण खत्म हो जाएगा। और नॉन कन्वेंशनल जो कभी खत्म नहीं होगा, ऐसा तो साइंटिफिकली बोलना बिल्कुल गलत है, लेकिन जल्दी खत्म नहीं होगा। तो इसमें solar energy, wind energy, tidal energy, hydel energy, सब जो है non conventional source of energy है। लेकिन कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी में आपका थर्मल एनर्जी है, और थर्मल एनर्जी में सबसे ज्यादा भारत में उत्पादन होता है कोयला से। तो कोयला जलाइएगा तो धुआं तो निकलेगा ही, तो इन्वायरमेंट तो पॉल्यूट होगा ही। तो या तो भारत को, भारतीय समाज को आप पॉल्यूशन से बचाइए या फिर डेवलपिंग से अंडर डेवलप में ले जाइए। बहुत बड़ा विरोधाभास है भारत के सामने। हमको विकसित राष्ट्रों के श्रेणी में जाना है तो हम तो वर्क करेंगे ही, और वर्क बिना एनर्जी के वर्क होता नहीं है। पढ़ते हैं आप सब लोग, फिजिक्स भी पढ़े हैं, चाहे जनरल साइंस, सब लोग बिना वो एनर्जी के तो वर्क होता नहीं। एनर्जी का मेरे पास सोर्स जो है वो थर्मल पावर है। तो हमको डेवलप नेशन के श्रेणी में जाना है, फैक्ट्री स्टेब्लिश करना है, इंडस्ट्री इंडस्ट्री स्टेब्लिश करना है, तो हमको तो एनर्जी चाहिए। इस एनर्जी पर इतना हम बात कर रहे हैं कि वैसा औद्योगिक परिसर जहां पर शक्ति से चलने वाली मशीन, जैसे पावर जनरेटर जो वर्क होता हो, उसमें 20 या 20 से अधिक श्रमिक काम करते हो, या गैर शक्ति से जिसमें पावर मैनुअल वर्क हो, हो रहा हो, तो वहां 40 से अधिक अगर श्रमिक काम पिछले 12 महीनों से करते आ रहे हों, और या उसके लिए वो नियोजित किए गए हों, या विनिर्माण विनिर्माण मैन्युफैक्चरिंग में वो लगे हों, तो उसको कारखाना कहा जाता है। ये विनिर्माण क्या होता है, आगे हम इस टर्म सब लिख रहे हैं, चर्चा कर रहे हैं। निर्माण और विनिर्माण दोनों दो चीज है। तो यहाँ विनिर्माण मैन्युफैक्चरिंग की बात करते हैं, निर्माण की बात नहीं करते हैं, कंस्ट्रक्शन की बात नहीं हम कर रहे हैं। तो जहां पर विनिर्माण की प्रक्रिया में मशीन द्वारा जहां पर कार्य 20 या 20 से अधिक लेबरर पिछले 12 महीनों से कार्य कर रहे हो, या फिर गैर मशीन से मैनुअल वर्क, गैर मशीन से नहीं करेंगे तो मैनुअल काम करेंगे, हाथ से काम कर रहे हो, तो क्यों मशीन वाला को कम क्यों रखा गया? इसलिए कि आगे पढ़िएगा कि वो ऐसा इन्वायरमेंट जहां हजार्डस ना हो, घातक ना हो, महिलाओं को, महिला पढ़, पढ़ेंगे तो महिलाओं को जो है जहां पर मशीन चल रहा है उसे दूरी उसको बना के रखने के लिए कहा गया है। जो मशीन का जिसको ज्ञान नहीं है, जो एक्सपर्ट नहीं, उसको तो, मतलब अनस्किल्ड लेबरर को वहां नहीं जाना, सब हमरा अधीन, लेकिन उसको ओबे करना बड़ा समस्या है। सब इसी सब्जेक्ट का ये प्रोविजन है। सब अधिनियम पढ़ेंगे तो सारा चीज आपको जो व्यवहारिक जिंदगी में देखते हैं, यूज करते हैं, वो सब इसमें मिलेगा। तो बाद की बात है। तो यहां कहता है जो मशीनी, माने जहां शक्ति से, शक्ति का मतलब power, either thermal power, hydel power, जो पावर है वो हम एक्स्ट्रा कह दिए कि पावर का सोर्स इंडिया में था जो है से non conven sorry conventional source of energy, जिसका एग्जाम्पल है थर्मल पावर। थर्मल पावर का एग्जाम्पल है कोयला जला के हम प्राप्त करते हैं। दूसरे नंबर पर हाइडल पावर है मेरे पास। तो पर्यावरण में हम लोग पढ़ते हैं, इकोनॉमी में पढ़ते हैं, ज्योग्राफी के जीएस में पढ़ते हैं हम लोग। आप सब लोग को पढ़ते हैं क्या पढ़ना है तो वहां पर आप देखते हैं कि प्रदूषण से अगर मुक्ति चाहिए, इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन, इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन को अगर कम करना है, टू कम डाउन, तो हमको आपको या ग्लोबल लेवल पर चाहिए कि वो कम से कम कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी का वह उपभोग करे। तो इसका एक फैक्ट नहीं है कि उसका भंडारण सीमित है, सबसे इसका पॉजिटिव एस्पेक्ट है कि यह केवल जल्दी खत्म ही नहीं हो पाएगा, बल्कि न इन्वायरमेंट को डिग्रेड करेगा, न इन्वायरमेंट को पॉल्यूट करेगा। इस सबसे बड़ा इसका एट्रीब्यूट्स है कि हम अधिक से अधिक नॉन कन्वेंशनल सोर्स ऑफ गैर परंपरागत ऊर्जा का उपभोग करें। उसके लिए जो सारे मीन्स साधन अपनाए जाने की जरूरत है वो गवर्नमेंट की अकाउंटेबिलिटी है, हमारी भी अकाउंटेबिलिटी है। ये सोशल लेवल पर, रीजनल लेवल पर, नेशनल लेवल पर, ग्लोबल लेवल पर प्रयास की जरूरत है, प्रयास किया भी जा रहा है। ये थोड़ा एनालिटिकल अप्रोच हो गया। तो यहां यही कहता है FACTORY का डिफिनीशन ये है। अब FACTORY भी दो तरह का होता है, एक होता है बारहमासी और एक होता है मौसमी। अब वो FACTORY में ऊर्जा से संचालित उत्पादन हो रहा हो या विनिर्माण हो, हो गया दस मिनट और हैं, ठीक।
कंप्लीट कर दीजिए।
दस मिनट और कर लेते हैं, ठीक है। तो इसको हम समाप्त कर रहे हैं, थोड़ा लेंदी हो रहा है तो आगे नेक्स्ट क्लास में हम करते हैं। तो ये कहने कह रहे थे कि अब फैक्ट्री का डिफिनीशन ये हो गया कि विनिर्माण की प्रक्रिया में, और विनिर्माण की प्रक्रिया में दो तरह से विनिर्माण की प्रक्रिया चलती है। उसमें जहां पर मशीनी ऊर्जा उत्पादन जो होता है मशीन के द्वारा होता है, मानी ऊर्जा से चलता है। अब ऊर्जा का फिर हम मतलब आपका क्लासिफिकेशन कर दे, ऊर्जा जो है वो सब पढ़ना है जीएस में, इन्वायरमेंट में सब पढ़ना है, ऐसा नहीं जो कोई एडिशनल चीज एक्स्ट्रा हमने बात कर दिया है। तो वो मशीन से हो या मैनुअल हो, उसमें कम संख्या होगी, इसमें अधिक संख्या होगी। तो उसमें जो नियोजित हैं और पिछले बारह मास उसको आप कारखाना कहते हैं। अगला टर्म है विनिर्माण, मैन्युफैक्चरिंग, निर्माण नहीं। तो विनिर्माण का मतलब है को फर्स्ट स्टेज पर जिसका उत्पादन हुआ हो, समझे। निर्माण और विनिर्माण में अंतर है कि रॉ मटेरियल को जो जितने सारे इंडस्ट्री है वो मैन्युफैक्चरिंग पढ़ते भी है, manufacturing industry, manufacturing limited company कुछ लिखता है, मैन्युफैक्चर का ये मतलब है। तो जिस रॉ मटेरियल को, कच्चे माल को मानव के उपभोग की वस्तु जहां तैयार की जाती है वो मैन्युफैक्चरिंग कहलाता है। इकोनॉमी में पढ़ते हैं कोर सेक्टर का इंडस्ट्री, जो इंफ्रास्ट्रक्चर में उसके बिना इंडस्ट्री स्टेब्लिश नहीं हो सकती है। आयरन स्टील इंडस्ट्री वगैरह जो आप देखते हैं वो क्या है, कोर सेक्टर का, उसके बाद ही कुछ होगा। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के लिए जो चीज है तो क्या है, वो कंस्ट्रक्शन है, बिल्डिंग बनाना कंस्ट्रक्शन है, लेकिन उसमें बिल्डिंग में कुछ चीज का उत्पादन करना वो मैन्युफैक्चरिंग है। तो बार बार से जहां पर विनिर्माण की प्रक्रिया में पिछले बारह महीनों से श्रमिक क्या हो, नियोजित हो या कार्यरत हो या उत्पादन में शामिल, उसको कारखाना कहते हैं। और ऐसा औद्योगिक परिसर। और कारखाना दो तरह के होता है, एक होता है बारह मासी और एक होता है मौसमी। बारह वर्ड से लगता है तो बहुत सिंपल वर्ड है कि ऐसा कारखाना जो बारह महीना चलता हो, उसमें श्रमिक बारह महीना। तो ये तो बोलिएगा तो हम और कुछ बोल देंगे कि बेरोजगारी भी पढ़ते हैं, बेरोजगारी इसमें भी पढ़ना है। बेरोजगारी पर तो हम पहले भी कह चुके हैं, ये सब क्वेश्चन आप पढ़ के रहिए, लिखने की जरूरत नहीं है, थोड़ा मार्क्स पेचिंग नहीं है, लेकिन चर्चा तो हम करेंगे ही। बेरोजगारी तो बेरोजगारी में ही होता है, एक सीजनल बेरोजगारी भी होता है और कृषि के क्षेत्र में होता है। तो यहाँ फैक्ट्री भी दो तरह का है, एक बारह मासी जो वर्ड से ही लगता है बारह मास काम करता है, जिसमें आयरन इंडस्ट्री इंडस्ट्री लोहा इस्पात उद्योग है, सीमेंट उद्योग है, सूती वस्त्र उद्योग है, ये सब बारह मासी है। लेकिन सीजनल मौसमी जो कारखाना है, उससे क्या अर्थ निकलता है कि वो बारहों महीना वो कार्यरत, उसमें काम नहीं, उत्पादन नहीं होता है। तो उत्पादन नहीं होगा तो श्रमिक क्या होगा, हाथ पर हाथ रख के बैठेगा, उसको लीन सीजन बोलते हैं। तो इसमें आप देखते हैं आइसक्रीम आपके अभी दिसंबर जनवरी में खाते क्या है, तो उसके तो उत्पादन पर बुरा असर पड़ेगा, उसमें जो लगे हुए दूसरा रोजगार करते हैं। कोल्ड ड्रिंक, ये सब जो है से मौसमी कारखाना है। अब विनिर्माण कह दिए, दस मिनट और ले लें, ठीक है। तो इसका अगला टर्म जो है सो बड़ा आप लोग के व्यवहारिक जिंदगी का है, सब सब्जेक्ट से ज़्यादा आप सुनते हैं बालक किसको कहिएगा, शिशु के, शिशु तो खैर इसमें नहीं है, हम एडिशनल जोड़ के आपको कुछ बता रहे हैं। तो आपके इसमें टर्म है कारखाना किसको कहते हैं, विनिर्माण किसको कहते हैं, बालक किसको कहते हैं, किशोर या कुमार किसको कहते हैं, अल्पवय व्यक्ति किसको कहते हैं, ये सारा टर्म है, दस मिनट में हम समाप्त कर रहे हैं, ठीक है। तब ध्यान से सुनिएगा, इस सब्जेक्ट मैटर से ज़्यादा व्यवहारिक जिंदगी में है, ठीक है ना। आपके नाम में कुछ लगा हुआ है, आप आजीवन जब तक मरते हैं, उम्र कितनी हो गई, नब्बे सौ हो गए, तो भी आप कुमार लिखते आ रहे हैं तो लिखते आ रहे हैं, लेकिन कुमार का मतलब क्या होता है, बालक का मतलब क्या होता है, शिशु का क्या मतलब होता है, यंग पर्सन का क्या मतलब होता है, वही टर्म यहाँ पर हम चर्चा कर रहे हैं। तो ये LSW के टर्म में जो टर्म है, हम और पीछे से चल रहे हैं। यहाँ टर्म है बालक, अब बालक के लिए अलग प्रावधान है। तो बालक से पहले जिसको अंग्रेजी में चाइल्ड कहते हैं, तो वैसा व्यक्ति, बालक उसको कहते हैं वैसा व्यक्ति जो पंद्रह वर्ष की आयु को वो पूरा नहीं किया है। ये बेल चीज आप सब समझते हैं। उसके पहले एक आता है इन्फेंट। तो बायोसाइंस में आपको पढ़ना, ऐसा नहीं जो मेडिसिनल कुछ है, चाहे रिलीवेंट कोई टॉपिक पर डिस्कस कर रहे हैं, सब आपको उधर पढ़ना है। डिफिशियंसी डिजीज पढ़ते हैं, साइंस सब लोग को पढ़ते हैं, पढ़े भी होंगे, बहुत लोग जानते भी होंगे। तो उसमें एक इन्फेंट आता है, शिशु। तो शिशु और बालक में शिशु उसको कहते हैं कि वैसा न्यूली बोर्न बेबी, चाइल्ड नहीं बोल रहे हैं, ना इन्फेंट बोल रहे हैं, कि वैसा न्यूली बोर्न बेबी जिसने तीन सौ पैंसठ दिन की आयु अटेंड नहीं किया है, यानी जो एक वर्ष उसका नहीं हुआ है, उसको हम लोग इन्फेंट कहते हैं।
समझ में आ गया? इन्फेंट, ये एडिशनल चीज जब जब आया है तो आपके दिमाग में आएगा। ये LSW में इन्फेंट की बात नहीं, बायोसाइंस में पढ़ते हैं। इन्फेंट में प्रोटीन डिफिशियंसी से होने वाला, इस पर ये मेरा सब्जेक्ट है नहीं, लेकिन ऐसे बोल दिए हैं, आप कंपेटिटर है, आपको अधिक से अधिक आए, या फिर आप सारे लोग जानते भी होंगे, ऐसी बात नहीं है, बहुत लोग नहीं जानते होंगे। तो इन्फेंट का एक डिजीज है प्रोटीन डिफिशियंसी डिजीज, आप नाम सुनते हैं मैरेस्मस, और एक डिजीज है क्वासिकोर, दोनों प्रोटीन डिफिशियंसी डिजीज है, प्रोटीन की कमी से होने वाला है। लेकिन मैरेस्मस और क्वासिकोर में अंतर है। मैरेस्मस जो है वो इन्फेंट का डिजीज है, शिशु जिसको कहते हैं, और ये क्वासिकोर जो है वो चाइल्ड का डिजीज है। तो शिशु और बालक में अंतर आपको समझ में आ गया होगा। वैसा न्यूली बोर्न बेबी जिसने 365 दिन यानी एक वर्ष की आयु पूरा नहीं किया है वह इन्फेंट कहलाएगा। ये, ये LSW का ये मैटर नहीं है, हम जोड़ दिए समझने के लिए, आपके दिमाग में उठेगा तो और कुछ बोल सकते हैं, समय का अभाव है, नहीं तो इकोनॉमी में लिटरेसी पढ़ते हैं तो उस पर अभी नहीं बोल रहे हैं, किसी दिन बोलेंगे कि लिटरेसी जो एज पर 2011 सेंसस, अभी जो 2011 के जनगणना के अनुसार जो हमारा लिटरेसी रेट है नियर अबाउट 74%, उसका क्या मतलब है। ये LSW का नहीं, इकोनॉमी का ये है, लेकिन इस पर अभी नहीं कर रहे हैं, इधर हमको समअप करना है, किसी टाइम में आ गया तो बोलेंगे। तो इन्फेंट चाइल्ड, वैसा व्यक्ति जिसने तीन सौ सॉरी वैसा न्यूली बोर्न बेबी जो 365 दिन की आयु पूरा न किया हो उसको शिशु कहेंगे, हो गया। चाइल्ड उसको कहेंगे, बालक उसको कहेंगे जिसने 15 बरस की आयु पूरा नहीं किया। समझ में आ गया। अगला है किशोर, जिसको एडोलेसेंस कहते हैं, और दूसरे घरेलू भाषा में कुमार बोलते हैं। कुमार का मतलब भी यही होता है, लेकिन हम तो 80 बरस के हो जाते हैं, 90 बरस के नाम में कुमार लिखे तो कुमारे कहलाते रहते हैं, ठीक है ना। कुमार और कुमारी का मतलब यही होता है। आप किसी अनमैरिड लड़की को जो है उसको आप कह दीजिए मैडम, तो वो समझती है तो खिन्न हो जाएगी। मैडम कहने का मतलब है कुछ और है। मैडम मैरिड को बोला जाता है, अनमैरिड को बोल देते हैं हम लोग बोलचाल की भाषा में तो नाराज हो जाता है, लेकिन अगर जो समझ रहा है तब। तो कुमार और कुमारी से ही मतलब है कि बालक उसको कहते हैं जो 15 वर्ष की आयु पूरा न किया हो, हो गया। अब किशोर या कुमार उसको कहते हैं जो 15 वर्ष की आयु तो पूरा कर लिया है, लेकिन 18 वर्ष को नहीं पार किया।
तो उसको किशोर या कुमार एडोलेसेंस कहा जाता है। अब दूसरा आता है एडल्ट। एडल्ट माने वयस्क, तो जिसने 18 वर्ष की आयु पूरा कर लिया हो वह एडल्ट कहलाता है। एक टर्म आता है अल्प वय व्यक्ति, यंग पर्सन। तो यंग पर्सन उसको कहते हैं, वो बालक भी हो सकता है और किशोर भी हो सकता है। और दोनों का क्राइटेरिया क्या है पीछे लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसी से रिलेटेड ऐसा टर्म है, कुछ और है, कर्मकार है वगैरह वगैरह है। तो नेक्स्ट क्लास में हम और बात करेंगे इसके जो और क्या-क्या प्रावधान है कारखाना अधिनियम में, महिलाओं के लिए क्या प्रावधान है, बालकों के लिए, बालक आप डिफिनीशन जान चुके, बालकों के लिए क्या प्रावधान है, वेलफेयर का क्या प्रावधान है, समाज कल्याण का क्या प्रावधान है, स्वास्थ्य का क्या प्रावधान है, ये सारा इसका ये बहुत लंबा मतलब पार्ट है। तो जहाँ तक जो जो हो रहा है अधिक से अधिक हम इसको कवर करते हैं। अब मिलते हैं नेक्स्ट क्लास। Thank you.